हेलो दोस्तों, welcome again in my YouTube channel. HSSC CET ने एक बार फिर से कुछ न्यूज़ हमें पहुंचाई है एचएसएससी के chairman साहब ने, जैसे कि Group C result late क्यों हो रहा है, ग्रुप डी परीक्षा मार्च में होगी, ग्रुप सी अभी तक कुल कितने पद आ चुके हैं, परीक्षा का नया सिलेबस भी जारी किया जा सकता है, मतलब सीईटी का जो परीक्षा है उसका नया सिलेबस जारी किया जा सकता है। तो इन सब पे हम बात करेंगे, क्या है खबर आप लोग यहाँ देखिए। सबसे पहले ग्रुप सी का पेपर जो है वो लेट क्यों हो रहा है, रिजल्ट जो है वो लेट क्यों हो रहा है। तो ग्रुप सी का रिजल्ट लेट होने की वजह यहाँ पे बताई गई है, सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक जोड़ने में थोड़ा समय लग रहा है, इसलिए रिजल्ट घोषित करने में देरी हो रही है। आयोग के दो कर्मचारी एनटीए कार्यालय भेज दिए गए हैं ताकि सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक सीईटी अंकों में जोड़े जा सके। तो दो कर्मचारी वहाँ पे गए हुए हैं, दस जनवरी तक संभावित है, दस जनवरी नोट कर लीजिए, देखते हैं इस बार भी बात सच होती है या नहीं होती है। दूसरा, जो ग्रुप डी की परीक्षा है वो फरवरी में ना होकर मार्च में होगी। देखो ये लिख रखा है, ग्रुप डी के पदों के लिए सीईटी फरवरी में नहीं होगा, मार्च में हो सोच रहे हैं, अध्यक्ष का ऐसा कहना है। तो भोपाल सिंह खदरी जी ने कहा है कि हम लोग मार्च तक इसका जो है एग्जाम कंडक्ट करा लेंगे। तीसरा, ग्रुप सी के पद थे पहले अट्ठाईस हज़ार, वो वापस भेज दिए गए थे। अब कुल कितने पदों पर डिमांड है, तो यहाँ पर अब जो कुल पद है वो सत्ताईस हज़ार छः सौ पदों पर डिमांड है। तीसरा जो बड़ा न्यूज़ ये है कि पहले जो पिचहत्तर फीसदी जनरल नॉलेज फिक्स हो गया था, जिसमें पच्चीस फीसदी हरियाणा से संबंधित प्रश्न पूछने की पुरानी परंपरा समाप्त होगी, मतलब सिलेबस कुछ नया जारी होने वाला है। इसके लिए इनकी जो मुलाकात है, मनोहर मुख्यमंत्री मनोहर लाल के प्रधान सचिव वी उमाशंकर से इनकी मुलाकात हो चुकी है, बैठक हो चुकी है और इस पर ध्यान दिया जाएगा। जल्द ही सिलेबस चेंज किया जा सकता है। ठीक है, परीक्षा में स्वतंत्र तौर पर प्रश्न पूछ सकेगा। ठीक है, कुछ भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, यानी कि आप मैथ में, रीजनिंग में, जीके में कहीं से भी ज़्यादा किसी का वेटेज कम और ज़्यादा कर सकता है। ऐसा कोई फिक्स नहीं हो गया है कि पिचहत्तर फीसदी जनरल नॉलेज के अंक अब फिक्स नहीं रहेंगे। ठीक है, आप लोग समझ गए इस बात को। इसके बाद एक और नया पॉइंट ये है, भर्ती कैलेंडर और सिलेबस विज्ञापन के साथ ही जारी किया जाएगा। भोपाल सिंह खदरी, ये देखो आगे से भर्ती कैलेंडर और सिलेबस विज्ञापन के साथ ही, जब आपका कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो उसके साथ ही इसका सिलेबस जोड़ दिया जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इकतीस दिसंबर 2022 को एस्टेट वैधता समाप्त होने वालों को भी टीजीटी भर्ती में मौका मिलेगा। यानी कि ये मान लीजिए दिसंबर में जिनका खत्म हो रहा है इकतीस दिसंबर को, वो लोग इसका एग्जाम दे सकते हैं। ठीक है, तो ये था इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके लिए। नोट कर लीजिए सारी न्यूज़ को और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। Thank you, thank you very much.